वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फते ए जो चेहरा तुसी मेरे नाल देख रहे हो ए पिशले लम्मे समेतों चर्चा दे विच बनिया होया है सिक्ष समाज देवेच खालसा पंथ देवेच बहुत बड़ी चर्चा दा विशा बनिया होया एच चेहरा जो देखन देवेच बड़ा मसूम जया लागदा है पर इस चेहरे दे पिछे शिपया होया एक शातर दिमाग है उस शातर दिमाग करके पिछले कोश शमेतों इस चेहरे ने कई तरह दे विवाद, शंके, चगडे, सिख कौम देवेच खड़े कीते ने ते उना सारे आनूं देख दे होया शिर्यकाल तक साहब जी वलों एक हुकम जारी होया है इस चेहरे दे बाबत ते उस नू ले करके इस दे वलों कई परकार दे हिले वरते जा रहे हन कई तरह दे इंटर्व्यू दे दे करके पतरकारानूं बला करके ते अपने आपनूं नर्दोश साबत करन दे वास दे तथानू तरोड मरोड के पेश करना क्योंके पतरकारानूं सिखी सिदा आंत दी पूरी नौलेज नहीं हुन दी पूरी समझ नहीं हुन दी ते ओध सवाल ए हो जाए करदे ने जिना दे नाल एदा मकसद जेड़ा है ओ हल हो जानदा है ये अपने आपनूं नर्दोश साबत कर लींदा है अगर इंटर्व्यू दे नहीं है विचार करनी है ते उना गुर्मखान दे नाल उना विद्वाना दे नाल करनी बन दी है पर ऐसा नहीं कर दा क्योंकि इस नूँ पता है जे उना मनुखानू उना विद्वानानू उना गुर्मखानू सनमक बठा के विचार कीती ते इस दा जड़ा पाज है वो उगड जाएगा जो चलाकी होशियारी एहुन तक वर्त रहा है वो समने आ जाएगी इस करके एह उनानू नहीं बलौँदा जो इस दे उते असहमती रख देने जो इस दे नाल सहमत नहीं हन एक इंदायब श्रीयकाल तक साहब जी दे जतेदार सहब आके मेरे नल विचार करन जा दमदमी टक साल दे मुही आके अरके मेरे नल विचार करन और इनू इना नहीं पता भी तेरा कद हजे एडा उचा नहीं होया के तू उना दे सनमख बैठके विचार कर सके तेरे नल विचार करन वास्ते श्रीयकाल तक साहब जी ने कमेटी बनाई सी बुद्धी जीवियां दी गुर्म खान दी पर उना नल बैठन तो तू इनकार कर दीता तेरे नल बैठके विचार करन वास्ते ते दमदमी टक साल दा एक आम विद्यारती ही बहुत है एक आम सिक ही बहुत है जडा गुर्मत दी सुजी रखदा होवे शिर्यकाल तक साहब जी दे जते दार जा दमदमी टक साल दे मुखी सहबान दे नाल बैठके विचार करन जिड़ा हजे तेरा कद नहीं होया सुएस करके रण जीत से अगर तेनू लागदा है वे तेरे विचारां वेच कोई दाम है ता खुला सद्दा रख भी आओ जिनने मी विचार करनी है आओ ते खुले स्टेज दे उते तेरे चैनल दे उते बैठके विचार होवे तांके संगतां दे सामने सच ते चूठदा नतारा हो सके अगर अपने आपनू तानश्री गुरु नानक देव महराज सचे पात्षा जीदा सच्चा परचारक सच्चा सिख समझ दाए ना अगर गुरु गोबिन सिंग महराज सचे पात्षा जीदा सच्चा सिंग खालसा अपने आपनू मन दाए ते फिर कंडिशना ना ला, फिर बंदशा ना ला, भी ए आ सकता है ते ए नहीं आ सकता, फिर खुला सदा दे, भी जेडा भी मेरे नाल सहमत नहीं, ओ आके ते तेरे चैनल दे, उते तेरे नाल विचार कर सके. जेडे पत्तर कारां दे सानमुख बैठके अपना कसूर पुशदाएं, ओ तेनू तेरा कसूर की दसनगे, ओ ते टी आरपी वास्ते होंदेने, प्रसिद्धी वास्ते होंदेने, चंद दमडे कमान वास्ते तेरे कुण बैठ देने, जी में तू चैनल बनाया होया ना, कंट्र प्रसिद्धी वास्ते, चार दमडे कमान वास्ते तेरे कुण बैठ थेने, इस करके ओ तेरी खुशामदी करके, तेरे मतलब दियां गल्ला करके, चले जान थेने ते तू मेरा विर बार बार उना नू एही पोच़दा है मेरा कसूर दसो मेरा कसूर दसो तेरे कसूरां दी लिस्ट ते बहुत लम्मी है ते बार बार तेनु गुर्मखा ने सिख बुद्धी जीवियां ने तेरे कसूरां दी तेरे अपरादां दी तेरे गुनाहां दी लिस्ट भी तेरे सामने रखी है पर तू फेर जान बज़ के उसनों नजर अंदाज करदा बार बार उन्हा अनजान लोका तू अपना कसूर पोशदा है जड़े तेनू तेरा कसूर दसन नहीं होंदे उचार दमड़यां वास्ते प्रसिद्धी वास्ते तेरे सामने बैठके तेरे नाड़ जलना करके ते चले जान देने जे सारे कसूर में एथे गनान लगा ते ए आउडियो बहुत लम्मी हो जाएगी इस करके मुख मुख जड़े कसूर जड़े गुणाह जड़े बक्षे भी नहीं जा सकदे ओ जड़े गुनाहन में उनादा एथे जिकर जरूर करना जाहांगा कि ये सब तु वड़ा गनाह नहें, जिना मापुर्खा दी ये सीस सदका, जिना मापुर्खा दी बक्षि सदका, तु एथों तक पावंचिया. आज तु उना दा नाम लेणा मी चंगा नहीं समझ दा कि ये अकिर्त कणता नहीं कि ये पाप नहीं बे जिना ने तेनू एथों तक पहुंचाया जिना दे सोले गोण गागा करके लोकानू इमोशनल करकरके तु लखा करोणा रुपईया कमाया आज उना मापुर्खां दे संतां दे गुर्म खां दे नाम लेणे मी तेनू गुनाह लगदे हन तेनू चंगे नहीं लगदे कि ये गनाह नहीं पिछले 15-18 सालां तों जेस इतिहास नू साखियान नू सणा सणा करके तु राजसी सोख पोगे हन प्रसिद्धी हासल कीती वड़ेयाई हासल कीती ओ इतिहास वी कवी संतोक सिंग जीदा ही लिखिया होया है ओ इतिहास तेरे बापु ने नहीं सी लिखिया जेडिया साखिया तू पिछले 15-18 सालां तो सुनोदा आ रहा है ओ सारा इतिहास भी कवी संतोख सेंग जी दा ही लिखिया होया है अज ओ कवी संतोख सेंग जी तेनू बुरे लगदे हन कि ये गनाह नहीं इस तो वड़ी अकिर्त कनता ते गुनाह होर की हो सकदा है साहिब सिरी गुरु गरन साहिब महराजी दी हजूरी वच बैठ करके तूँ शर्याम चूट बोलदा है तूँ शर्याम सत्गुरु जी दे सिदांत दे उल्ट जा रहा है इस तो वड़ी अकिर्त कनता इस तो वड़ा गुनाह की होवेगा जेस साहिब स्री गुरु गरन साहिब महराजी दी शुरुवात एक तो हुंदी है उस एक अकाल पुर्ख वाहे गुरु दी होंद दे उत्ते तूं सवाल खड़े कीते हन तूं उस एक अकाल पुर्ख नूं जो करता है जो पुगता है जो लेता करन वाला है उसनूं कुदरत दे वेचही शामल कर दिता उस दी वक्री होंद नूं हदम करन दा गुनाह तूं कीता है एक गुनाह तूं बार बार करदा है जदों तूं अपने आपनू सत्गरु साहिब सचे पाथशा जी दे बराबर रखन दी कोशिश करदा है ज़दों तूं कईदा है अपनिया स्टेजां ते गुरु कलगी तरदश मेश पिता जी ने जो पारुपकार कर्म की ते जो सद्गुरु सचे पाधशा जी ने सरबंस वारिया अनांदपुर साहब जी दा किला शड़या कौम वास्ते मनुखता वास्ते तूं कईदा भी मैं प कर्म फलासफी दा तेनू उड़ा भी नहीं हो दा मनमुखांदियां चार कताबां पढ़के ते अपने आपनू कर्म फलासफी दा फलासफर समझदा है तूं गुर्मखा संता माबूर्खा दिया पड्या हुईया तार ना अज तेनू कचिया लग दिया हन ते जिना दिया तूँ कवितावा पढ़ दायें। उनाने दस केडिया मला मारिया हन। की जीवण है उना दा की देन है उना दी सेख कावमनू तो छलखारी अज तेरे वास्ते पाई नंदलाल ते कवी संतोक सिंग जी ते पाई गुरदाह जी तो उच्छे हो गए कि ये सारे तेरे गुनाह नहीं हन गुरु गरन साहे महराज सचे पात्षा जी वेच दिते होए जनम मरन करम आवा गौन दे जोनिया दे वेच पावन दे सिदा आतनू ही तू खत्म कर रहा है खत्म करना चाउदा है गुरु गरन साहे महराज जी दे सिदा आतनू खत्म करना चाउदा है सिखी सिदा आतनू तू खत्म करना चाउदा हैं सिख इतिहास नू तू खत्म करना चाउदा हैं सिख प्रम प्रामा नू तू खत्म करना चाउदा हैं उन्हा सारिया निशानिया नू उन्हा सारिया बक्षिशा नू जो सत्गुरु साहिब सचे पात्षा जी ने कौम नू दितिया हन चंडे बुंगे निशान, सरोबर ये सब विरासत है खालसा पंथ दी सो सिर्यकाल तक साहब जी वलों जथेदार सहबान वलों जो हुकम जारी होया है रनजीत सिंग वास्ते सारी कौम नू उस दा स्वागत करना चाहिदा है उदे ते अमल करना चाहिदा है कौम दे विच जिनिया मी जथे बंदिया हन संपरदा मा हन संस्था मा हन सारे यां दे विचारक मत पेद हो सकदे हन विचारक टकरा हो सकदे हन पर जो गुनाह रनजीत सिंग ने पिशले समय तो कीते हन मैं नहीं समझ दा बे एहो जै गुनाह किसे वी संपरदा ने किसे वी संस्था ने किसे वी जथे बंदी ने कीते होन इस करके इना गुनाहा नू देख दे होए जथे दार सहबान वल्लों श्रीकाल तक साहब जीतों एह हुकम जारी होया है बे सिखा दा खालसा पंथ दा रंजीत सिंग दे नाल कोई वास्ता कोई राफ्ता जड़ा है ओ नहीं हुना चाहिदा एक असिख है ते एक असिख समाज नू ए जो है पैदा कर रहा है नरकतारिये वांग ब्यास वाले वांग सरसे वाले वांग एवी एक सिखी दे विच कुनदी तरह कम कर रहा है अखीर दे वेच मैं एही कहांगा भी अगर रणजीत सेंग नू ए लगदा भी एदे नाल तका होया है एदा कसूर नहीं है एदा कोई गना नहीं है ते एसनू खुला सदा देना चाईदा है हर उस विदवान नू हर उस सिख नू विचार दे वास्ते जेडा एदे नाल असहम एदे नाल सहमती नी रखदा अकूंबतां तों सुरख्या लेके ते राजसी सोख पोगदे होये सचदा परचार नहीं हो सकदा सचदे परचार वास्ते सूली ते तखता जेडा है उदा दर्दवी अपने पिंडे ते सहारना पहिंदा है जिना ने सचदा परचार की ते ओ स पहतियां ते चाड़े जान्दे रहे हन उततियां तवियां ते बठाए जान्दे रहे हन उन्हाने राजसी सोख ते हकूंबती सुरख्या नी उन्हानूं मिलदी रही उन्हाने अनन्दा दियां पुरियां वरगे सोख वी आख दे फरके नल शड दिते ते आग दिते क्यों के तेरे वेच संतां वाली कुवाल्टी नहीं सी, तेरे वेच संतां वाले गोण नहीं सन, आज तुँ अपने नाम दे नाल पाई शब्द लखवाया है, ते जरह अपने अंदर चात मार भी पाई गुर्दास साहब जी वरगे, पाई नांदलाल साहब जी वरगे, ते पाई मत खलस योग है सोबदा है ओ है अकिर्थकान क्योंके अकिर्थकान उना वलों जिना ने एतों तक पचाया अकिर्थकान गुरू सिदान्थ वलों, अकिर्थकान गुरू सहबान वलों, अकिर्थकान गुरू इतिहास वलों, एकर्थकान गुरू दी संगत वलों माली ओदों तक बगीचे चों भूटे नू बार नहीं सोटदा जदों तक उनू उमीद होवे भी ये शायद हरया परया हो सकदा है जथे दार सहबाने मी रनजीत सेंग नू पंथ चों खार्ज नहीं कीता शेक्या नहीं हजे क्योंके उना नू शायद किते ए उमीद है बे शायद एदे वेच गुर्मत दा गुर सिखी दा जो अंकुर है वो एकवरी फेर फोट जाए इन्ही कू साट लगके इनू समझ आ पर उमीद एदी काट ही लगदी है ए उमीद जथे दार सहबान नू शायद हो सकती है पर सिख संगत नू दास नू एदी उमीद नहीं है क्योंके जिना लोकां दे नाड एदी यारी है ओ बहुत वड़े अकिरत कान हन ओ बहुत वड़े कौमी गुनेगार हन जड़े विदे गल केरना 14 हां जो आजवी एदे पिछ लगओ बने होये अन एदे पगत बने होये हन एदे चेले बने होये अन फे एदे पोले पाले चेरे दे थले एदे शात्र दमाग नू पड़न दी कोशिश करो एदे शबदां दी मिठास दे वेच जेडा कौम प्रती जहर दिता जा र पाख वेच हक वेच नहीं हो सकदे एहो जै निसान सिर्फ अते सिर्फ अपने निजी जीवन वेच राजशी सोख प्रसिद्धी अते वड़ेयाई हासल करन वास्ते किसे वी हाद तक जा सकदे हन कौम दा समाज दा किनावी नुकसान होंदा होवे ए लोक अपनी होमे हंकार वेच फसे होई किसे वी हाद तक जा के अपनी हस्तीनो होंदनो बरकरार रखन वेच माहर हुन दे हन तड्रियावाला वी उना दे विचों एक है टड्रियां वाले वास्ते कवी संतोक सिंग जी बहुत वड़ा मुद्दाहन तार्मक गरंथ बहुत वड़ा मुद्दाहन सुरोवर निशान प्रम प्रामा सिदाँत बहुत वड़ा मुद्दाहन पर एदे वास्ते बंदी सिंग कोई मुद्दा नहीं है एदे वास्ते बाद हुन्दा पंजाब आज एदे वास्ते कोई मुद्दा नहीं है क्योंके आज हकूमत इस दे पखवेच है आज हकूमत इस दी सरप्रस्त है आज एदे वास्ते एक कोई भी मुद्दा नहीं है एदे वास्ते मुद्दा ओ हुन्दा है जिदे नाड इस नू फैदा सो जिना नू विचार चंगे लगे अगे शेर कर देो, चैनल नू सब्सक्राइब जरूर करेो, कंटीदा बटन वी दबा देो, तांके ओन वाले समय विच वी आप जिनू उसारू विचार, जिना दे नाल सिख कौम विच एकता इतिफाक पाईचार क सांज बनी रहे, ओ मिल द दोझे prolड़ी दूँ जाबूर कंटीदशने विचार देजए तांके रहे विचार, जिना बनी देल, हैंगे शो जाड़ी, जिना समय वाले सत्विचार, जिना में वी हुःशने हैं, शिर्वार्वार जिना विचे हैं तरी देल, हैंगे हैं पूब्स्वारे लिजरी